हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत और आप सब लोगों को जिस आईपीओ का बेसब्री से इंतजार था फाइनली वो आईपीओ आ गया है। जी हाँ, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं NTPC green energy के आईपीओ के ऊपर और इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना है या फिर इस आईपीओ को अवॉइड कर देना है, यानी पैसा नहीं लगाना है। क्या करना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। साथ ही साथ क्या ये IPO as a listing gains हमें कुछ प्रॉफिट बना के देगा या नहीं देगा, ये भी एक सवाल उठता है। ये सवाल क्यों उठता है, सब कुछ को मैं आपको एनालाइज करके बताऊंगा इस वीडियो में। और एज ए लिस्टिंग गेंस ये कितना प्रॉफिट देगा ये भी मैं आपको बताऊंगा based on grey market premium. यानी इस आईपीओ से रिलेटेड जो भी डाउट हो, चाहे Share Holder Quota के लिए हो या फिर कुछ और डाउट हो, सब डाउट यहाँ पे हम इसी वीडियो में क्लियर करेंगे। बस एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो कहीं से भी स्किप नहीं करना है, नहीं तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मिस हो जाएंगे। और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट किए तो चैनल को जल्दी जाइए सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि और भी बहुत सारे upcoming ipo है और सारे आईपीओ का एनालिसिस आपको यहीं पे मिलेगा, सटीक विथ लॉजिक। तो आगे बढ़ने से पहले हम ये देख लेते हैं कि ये कंपनी काम क्या करती है। तो सबसे पहले NTPC green energy आपका एक महारत्न कंपनी है और ये पूरे सब्सिडियरी है एनटीपीसी का, यानी एनटीपीसी इसका 100% का मालिकाना हक रखता है। और अगर हम आ, इसके ऑपरेशनल के ऊपर फोकस करें तो एज ऑन अगस्त 31 2024 इसका जो ऑपरेशनल कैपेसिटी है वो है आपका 3071 मेगावाट फ्रॉम सोलर प्रोजेक्ट, यानी सोलर प्रोजेक्ट से आ, 3071 मेगावाट इसका ऑपरेशनल कैपेसिटी है। यही नहीं, इसके अलावा विंड प्रोजेक्ट से भी इसका ऑपरेशनल कैपेसिटी है वो है आपका 100 मेगावाट का। और इसका जो भी प्लांट लगा हुआ है वो 6 स्टेट में इसका प्लांट लगा हुआ है। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा भी अगर हम इसके बिजनेस मॉडल को थोड़ा और डिटेल से देखें तो इसके पास लॉन्ग टर्म विजन है। और इतना मैं अभी आपको बता सकता हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में ही कि लॉन्ग टर्म के लिए आईपीओ काफ़ी बेहतर है और लॉन्ग टर्म ग्रोथ यहाँ पे काफ़ी शानदार होगा। लेकिन यहाँ पे सवाल उठता है कि एज ए लिस्टिंग गेंस कुछ पैसा देगा या नहीं देगा, सबसे मेन सवाल वो है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। इंतजार कीजिए थोड़ा सा, क्योंकि उससे पहले हमें मल्टीपल चीज़ें जानना जरूरी है। क्यों लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर है? क्योंकि एफ वाई थर्टी टू तक ये अपना इंस्टॉल्ड कैपेसिटी को 60 गीगावाट तक ले जाने के बारे में सोच रहा है। और गवर्नमेंट का प्लान भी है कि इंडिया को जीरो कार्बन एमिशन बनाना, जो कि लॉन्ग टर्म प्लान है, 75-77 तक का प्लान है, तो उसमें ये एक अहम रोल प्ले कर सकता है। और अगर हम गवर्नमेंट कंपनी की बात करें तो ये सबसे बड़ी गवर्नमेंट कंपनी है जिसका डिपेंडेंसी रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर है।
इसके अलावा सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी नहीं, आपको पता ही है कि हाइड्रोजन के ऊपर भी मल्टीपल जो फोर व्हीलर कंपनी है वो आर एन डी कर रही है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बाद हाइड्रोजन भी एक अल्टरनेट एनर्जी सोर्स बन सकता है फोर व्हीलर के लिए। तो उसमें भी ये अपना हाइड्रोजन हब बना रहा है आंध्र प्रदेश में। तो जो जो अल्टरनेट रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स है उन सब के ऊपर ये कंपनी काम कर रही है। तो इसी सबको देखते हुए लग रहा है कि कंपनी का जो फ्यूचर है वो काफ़ी शानदार है। लिस्टिंग गेंस में क्या होगा वो हम आगे बात करेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी बेहतर है, इतना तो अभी आप बोल सकते हैं। तो बिजनेस मॉडल तो ठीक ठाक लग रहा, लेकिन यहीं पे कुछ भी डिसीजन नहीं लेंगे, हमें अभी बहुत कुछ एनालाइज करना बाकी है। तो चलिए चलते हैं अगले स्टेप पे। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आप अपने अलॉटमेंट चांस को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं और Share Holder Quota से रिलेटेड जो भी डाउट है सब कुछ आपको यहीं पे देखने को मिलेंगे। और इसलिए मैं बोला कि कुछ भी स्किप नहीं करना है क्योंकि पूरा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और कुछ भी हमने इसके बाद डिस्कस नहीं करा है। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि Share Holder Quota के लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं। तो एक लाइन का स्टेटमेंट, जिन भी लोगों ने 12 नवंबर या फिर उससे पहले एनटीपीसी के शेयर्स को बाई करा है और अभी तक सेल नहीं करा है तो वो Share Holder Quota के लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि कंपनी ने अपना आरएसपी फाइल किया है नवंबर 13 को और 13 नवंबर तक आपके डीमेट में होना चाहिए। वो तभी होगा जब आप 12 नवंबर को परचेज करे होंगे। ठीक है, अब देखिए अब आप कैसे कैसे अलॉटमेंट चांस को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले आप रिटेल कोटा में अप्लाई कीजिए। रिटेल कोटा में मैक्सिमम आप 13 लॉट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं और यही काम आप Share Holder Quota में भी कर सकते हैं, मैक्सिमम आप 13 लॉट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने फंड के हिसाब से देख लीजिए कहाँ कितना अप्लाई करना है, क्योंकि आईपीओ का साइज आपका 10,000 करोड़ का है और 10,000 करोड़ का काफ़ी बिग आईपीओ है, तो अलॉटमेंट ऑलमोस्ट कंफर्म मान लीजिए, अलॉटमेंट आपको मिल जाएगा। Share Holder Quota में भी कंफर्म मिलेगा और रिटेल कोटा में भी बहुत हद तक चांस है कि कंफर्म अलॉटमेंट ही मिलेंगे। तो सोच समझ के आपको अप्लाई करना होगा। वहीं अगर आप एम्प्लॉय हैं तो रिटेल कोटा में एक आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एनटीपीसी का शेयर है जो डेट हमने दिखाया उसके अकॉर्डिंग, तो आप Share Holder Quota से भी एक एप्लीकेशन डाल सकते हैं और एम्प्लॉय कोटा से भी, यानी सेम पैन कार्ड से आप 3 एप्लीकेशन डाल सकते हैं। और अगर आप Share Holder Quota से एलिजिबल है तो सेम पैन कार्ड से आप 2 एप्लीकेशन डाल सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि सारा कुछ क्लियरिटी, आ, सारा कुछ क्लियरिटी मिल गया होगा और जो भी डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। अभी भी कुछ डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, वहां पे हम आपको आंसर करेंगे। अब हम आईपीओ के टाइमलाइन के ऊपर बात कर लेते हैं, यानी आईपीओ ओपन कब हो रहा है। तो ये आईपीओ 19 नवंबर को ओपन होगा और 22 नवंबर को क्लोज होगा। 4 दिन इसलिए मिला है क्योंकि 20 नवंबर को मार्केट बंद रहेगा। क्यों बंद रहेगा? क्योंकि महाराष्ट्र में इलेक्शन है।
ALLOTMENT डेट की बात करें तो 25 नवंबर को अलॉटमेंट डेट है, यानी इस दिन पता चलेगा अलॉटमेंट आपको मिला है या नहीं मिला है। नहीं मिलता है तो रिफंड आपको 26 नवंबर को मिलेगा। और लिस्टिंग डेट की अगर हम बात करें तो 27 नवंबर को इसका लिस्टिंग होने जा रहा है, यानी इस दिन वाकई पता चलेगा कि आईपीओ कितना प्रॉफिट दे रहा है एज अ लिस्टिंग गेंस। और इस वीडियो में मैं आपको यही चीज एनालाइज करके बताने की कोशिश करूंगा। तो चलिए अब हम आईपीओ डिटेल्स के ऊपर बात कर लेते हैं। तो प्राइस बैंड की अगर हम बात करें तो लोअर प्राइस बैंड है आपका 102 और अपर प्राइस बैंड है 108। तो यहाँ पे आपको अपर प्राइस बैंड पे ही अप्लाई करना अगर आपको अलॉटमेंट कंफर्म चाहिए तो। वैसे आईपीओ साइज भी है और सब्सक्रिप्शन ज़्यादा नहीं होता है तो आप लोअर प्राइस बैंड पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ये ऑप्शंस भी खुल जाते हैं। लॉट साइज 138 का है, सिंगल लॉट से भी अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई करोगे तो मिनिमम मिनिमम फंड चाहिए होगा 14,906। और अगर आप रिटेल कोटा और Share Holder Quota दोनों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और अगर आप एम्प्लॉय कोटा से भी अप्लाई करना चाहते हैं तो इसको आप तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यानी जितने अलग अलग एप्लीकेशन डालेंगे उतना मिनिमम इतना फंड होना चाहिए। इशू साइज की बात करें तो 10,000 करोड़ का बिग इशू साइज है और रिसेंट टाइम्स में जो भी बड़ा आईपीओ आया उतना ज़्यादा प्रॉफिट बना के नहीं दिया। 10,000 या फिर उससे ज़्यादा, दस हज़ार करोड़ या फिर उससे ज़्यादा जो भी आईपीओ आया उतना बेहतर परफॉर्म नहीं किया। तो देखना है ये परफॉर्म करता है या फिर नहीं करता है। पूरा का पूरा आपका फ्रेश इशू है, यानी पूरा का पूरा पैसा कंपनी के पास जा रहा है और कंपनी इस पैसे से क्या करेगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके फाइनेंशियल्स पे और देखते हैं कि फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रांग है। तो अगर हम इसके फाइनेंशियल्स को एनालाइज करें तो एसेट्स अगर हम देखें 18,431 करोड़ का 23 में है, 27,206 करोड़ का 24 में है और 32,408 करोड़ का आपका सितंबर 2024 यानी फर्स्ट सिक्स मंथ एफ वाई 24-25 के फर्स्ट सिक्स मंथ का डेटा है, यानी हाफ ईयरली डेटा है। रेवेन्यू अगर हम बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री में 170 करोड़ का रेवेन्यू है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपका 171 करोड़ है। यानी आप बहुत कम देखेंगे, यानी एक्सेप्शन होता है कि रेवेन्यू से ज़्यादा प्रॉफिट है। क्यों है? क्योंकि इसको टैक्स बेनिफिट मिला था। तो मैं हर एक बारे की आपको डिटेल से एक्सप्लेन करता हूं ताकि थोड़ा बहुत आपको समझ में भी आ जाए। रिजर्व एंड सरप्लस आप यहाँ पे देख सकते हैं, बाकी नेटवर्थ और टोटल बोरोइंग्स का डेटा एफ वाई ट्वेंटी थ्री में अवेलेबल नहीं है। 24 की डेटा की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू 170 करोड़ से सीधे आपका 2000 करोड़, यानी बेहतर मल्टीपल टाइम्स का जंप देखने को मिला है। प्रॉफिट की भी बात करें तो इस प्रॉफिट में टैक्स था, उसके बावजूद भी प्रॉफिट भी आपका एफ वाई ट्वेंटी फोर में काफ़ी शानदार रहा है। नेटवर्थ भी देखिए तो काफ़ी शानदार रहा है, रिजर्व एंड सरप्लस भी ठीक ठाक है। टोटल बोरोइंग एक कॉज ऑफ कंसर्न रहा है, इसके लिए 12,796 करोड़ का टोटल बोरोइंग से, यानी डेप्ट बहुत ज़्यादा है।
उसके बाद अगर हम एफ वाई ट्वेंटी फोर की बात करें फर्स्ट सिक्स मंथ में, तो रेवेन्यू आपका ग्यारह सौ बत्तीस करोड़ का, यानी रेवेन्यू ठीक ठाक है इस लिहाज से रहा तो लगभग आपका चौबीस सौ पच्चीस सौ करोड़ करीब का रेवेन्यू जा सकता है। प्रॉफिट के भी बात करें तो प्रॉफिट भी एक सौ पचहत्तर करोड़ का है, मतलब आ, अगर हम फर्स्ट क्वार्टर से कंपेयर करें थोड़ा सा कम है, लेकिन अभी भी टाइम है, वहाँ पे बैकअप कर सकता है। नेटवर्थ रिजर्व एंड सरप्लस भी यहाँ पे आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। प्रॉब्लम है डेप्ट, डेप्ट इंक्रीज होता जा रहा है, यानी कंपनी के पास कर्ज बहुत ज़्यादा है। अब देखना होगा कि प्राइसिंग में इस चीज़ को कंसीडर करा गया है या फिर नहीं करा गया है, क्या इस चीज़ को कंसिडर करे बिना इसका वैल्यूएशन सेट किया गया, वो देखना होगा, तब हमें पता चलेगा कि वैल्यूएशन हाई है या फिर नहीं है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के बेसिस पे एनालाइज करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी सेवन परसेंट करीब है, जो कि क्वाइट लो लोअर साइड पे आर ओ सी है नहीं। डेप्ट टू इक्विटी की बात करें वन पॉइंट नाइन के करीब है, यानी मैंने पहले ही बताया था कर्ज बहुत ज़्यादा है, जो कि आपको डेप्ट टू इक्विटी रेशियो में भी देखने को मिल रहा है, यानी कंपनी के पास कर्ज है। और आईपीओ से जो पैसा आ रहा है उससे कंपनी एक दूसरे इसका जो सब्सिडरी कंपनी है उसको देने जा रहा है और थोड़ा बहुत कर्ज कम कर रहा है, मतलब कर्ज बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा ऐसा भी नहीं है, और ये डेप्ट आगे भी कंटिन्यू रहेगा, इस चीज़ को ध्यान देना है। रिटर्न नेटवर्थ बहुत कम है आपका, लोअर साइड पे दो परसेंट के आसपास है। Price to book value nine times के करीब रखना थोड़ा सा महंगा लग रहा है। प्रॉफिट मार्जिन की अगर हम बात करें तो सिक्सटीन परसेंट के करीब का प्रॉफिट मार्जिन है, ये चलिए ठीक ठाक है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से अगर हम देखें तो वैल्यूएशंस थोड़ा सा हाई लग रहा है इस कंपनी के लिहाज से देखें तो। चलिए इसके पीयर्स के साथ कंपेरिजन करते हैं तो और पिक्चर क्लियर होगा वैल्यूएशंस को लेके। तो इसके लिस्टेड पीयर्स की अगर हम बात करें तो इंडिया में अदानी ग्रीन ही है और रिन्यू एनर्जी ग्लोबल पीएलसी ये इंडिया के बाहर की, इसलिए इसका डेटा है नहीं। तो मेन हमें इसको देखना, एनालाइज करना है अदानी ग्रीन के साथ। तो सबसे पहले मार्केट कैप अगर हम देखें इक्यानवे हज़ार करोड़ का market cap NTPC green energy का है, जबकि अदानी ग्रीन का इससे बहुत ज़्यादा टू लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड करीब का है। रेवेन्यू की अगर हम बात करें दो हज़ार करोड़ का रेवेन्यू ये कर रहा और ये नौ हज़ार करोड़ का रेवेन्यू कर रहा। प्रॉफिट की बात करें तो थ्री फिफ्टी करोड़ का प्रॉफिट ये शो किया है अप्रॉक्स और नाइन सेवेंटी करोड़ का प्रॉफिट अदानी ग्रीन शो किया है। पी वाइज देखें तो अदानी ग्रीन बहुत महंगा अभी भी, लेकिन ये दो सौ दस के पी पे अवेलेबल है और पी वाइज देखें तो ये आपका ज़्यादा महंगे पी पे अवेलेबल है, टू थर्टी फोर के पी पे अवेलेबल है। प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से देखें तो अदानी ग्रीन 24 के प्राइस टू बुक वैल्यू पे है और ये आपका लगभग 10 के प्राइस टू बुक वैल्यू पे है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू देखेंगे तो लगेगा NTPC green energy सस्ता है, लेकिन सब कुछ को एनालाइज करने के बाद ओवरऑल इसका वैल्यूएशंस थोड़ा सा बढ़ा के रखा गया है, यानी वैल्यूएशंस अगर आपका 10 से 15 परसेंट और कम कर देता तो आईपीओ अट्रैक्टिव हो जाता और अच्छा खासा रिटर्न देता, लेकिन वो काम नहीं करा गया। मतलब जो बम्पर लिस्टिंग गेंस की हम उम्मीद कर रहे थे वो बम्पर लिस्टिंग गेंस नहीं मिलने वाला है। थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेंस मिल सकता है, मिलेगा या नहीं मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा, बस छोटा सा इंतजार। तब तक पॉजिटिव निगेटिव्स को भी जल्दी से देख लेते हैं। पॉजिटिव निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो स्ट्रॉन्ग पेरेंट वाली कंपनी हो तो आपको पता ही है, डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, गवर्नमेंट की तरफ से कंटिन्यूअस सपोर्ट मिलते रहता है, ये सारे पॉजिटिव है। वैल्यूएशंस हाई रखा गया है, स्ट्रॉन्ग पेरेंटेज वाली कंपनी है, लेकिन उस हिसाब से वैल्यूएशंस भी महंगा कर दिया गया है। ऑपरेशनल रिस्क यहाँ पे हमेशा से बना रहता है और कंपनी के पास कर्ज का बर्डन है, इस बात को आप इग्नोर नहीं कर सकते। अगर आप आईपीओ में अप्लाई करें तो नेगेटिव चीज़ें जो यहाँ पे मैंने बताया इस सबको ध्यान में रखना होगा। तो चलिए अब हम फाइनल डिसीजन पे आते हैं। तो ग्रे मार्केट में इसका डिमांड है, लेकिन म्यूटेड डिमांड, जैसा कि मैंने आपको बताया था वैल्यूएशंस हाई कर दिया गया है, इसलिए ये ज़्यादा बड़ा लिस्टिंग गेंस नहीं देने जा रहा है, इतना मैं एक लाइन में क्लियर कर देना चाहूँगा। तीन से पाँच रुपए के आसपास ग्रे मार्केट में ये ट्रेड कर रहा प्रीमियम पे एज ऑन फोर्टीन नवंबर 2024। और ग्रे मार्केट का डेटा डेली चेंज होता है तो कल होके ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी आ सकता है, इसलिए डेली आप NTPC green energy IPO GMP Google पर टाइप करेंगे तो वो देखने को मिल जाएंगे। आज के डेट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये 110 से 113 के आसपास मार्केट में लिस्ट हो सकता है। निगेटिव लिस्टिंग के चांसेस अगर हम देखें तो बहुत कम है, लगभग आपका 20% चांसेस है कि ये आपको निगेटिव में लिस्ट दे सकता है, और वैसे 80% चांसेस है कि ये आपको छोटा ही सही लेकिन प्रॉफिट दे सकता है। निगेटिव लिस्ट कहाँ पे हो सकता है? मैक्सिमम ये आपको 100 के आसपास लिस्ट हो सकता है, और बेस्ट केस में अगर हम बात करें तो ये आपका 120 के करीब लिस्ट हो सकता है। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम लॉस हो सकता है वो आपका लगभग 1000 के आसपास का लॉस आपका हो सकता है, और मैक्सिमम प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो 2000 के आसपास का प्रॉफिट ये आपको मिल सकता है ऑन एन एवरेज। यहाँ से आप वही सिक्स हंड्रेड टू वन थाउजेंड का प्रॉफिट की आप उम्मीद कर सकते हैं। तो अगर आप एक हज़ार कमाने के लिए ऑलमोस्ट सॉरी अगर आप हज़ार पंद्रह सौ कमाने के लिए वही हज़ार पंद्रह सौ रिस्क पे डालना चाहते हैं तो इस आईपीओ में आप अप्लाई करने का डिसीजन ले सकते हैं। और अगर आप हज़ार पंद्रह सौ कमाने के लिए हज़ार पंद्रह सौ रिस्क पे डालना नहीं चाहते तो सिंपली इस आईपीओ को अवॉइड भी कर सकते हैं। यानी जितना क्रेज पहले बनाया जा रहा था उतना अट्रैक्टिव ये आईपीओ नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि कुछ ना कुछ लिस्टिंग गेंस दे सकता है। तो अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का है, एक्सट्रीम लॉन्ग टर्म का नज़रिया है, तो फिर कुछ सोच सकते हैं, अदरवाइज सब कुछ मैंने शेयर कर ही दिया, आप डिसीजन ले सकते हैं। वैसे आप इस आईपीओ में क्या करने जा रहे हैं, अप्लाई करें या फिर अवॉइड करें, कमेंट करके अपना ओपिनियन जरूर दीजिएगा और आपके ओपिनियन का इंतजार रहेगा। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।